हेलो बच्चों बच्चों आज हम करेंगे exercise 3.3 का question number 3। देखो question number 3 क्या है कि using divisibility test determine which of the following numbers are divisible by 6। अब 6 का तो हमें पता है कि भाई कैसे चेक करते हैं कि कोई नंबर 6 से डिवाइड होता है या नहीं होता। तो उसका रूल क्या था कि अगर वो नंबर 2 से एंड 3 से दोनों से डिवाइड होगा तो वो 6 से होगा ही होगा। तो कोई मुश्किल नहीं है, बड़ा आसान है। अब इस क्वेश्चन को तो भाई हमारा सिंचैन भी सॉल्व कर देगा। अब सिंचैन तुम ही बताओ, सॉल्व कर दोगे नहीं कर दोगे? नहीं कर पाएगा शायद, इसके लिए मुश्किल, अभी बच्चा है ना थोड़ा सा, शायद दूसरी तीसरी क्लास में। चलो हम सॉल्व करते हैं, हमारा 6th class का क्वेश्चन है तो जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। आइए क्वेश्चन है पहला पार्ट जो है कि 297144। पहले 2 के लिए चेक करें, यहाँ पे हम लिख लेते हैं कि हमें क्या क्या करना है। देखो 2 एंड 3 ये याद रखना बोथ। कई बच्चे क्या करते हैं इसके अंदर कंफ्यूज होके 2 से हो रहा है 3 से नहीं हो, कोई बात नहीं ये 6 से होगा, ये नहीं मत करना, दोनों से होना चाहिए। ओके, अब यहाँ पे 297144, 2 का रूल क्या कहता है कि हमारी जो वंस की डिजिट है वो 2 4 6 8 या 0 हो तो हम क्या कहेंगे, डिवाइड होगा। तो यहाँ पे 4 है तो ये 2 से डिवाइड हो गया। ओके, अब 3 का रूल क्या कहता है कि सारी डिजिट्स को सम कर दो, देन 3 से डिवाइड करो। 3 से डिवाइड हो जाए तो मतलब भाई वो भी हमारा नंबर टोटल 3 से ज़रूर होगा। ओके, तो जल्दी करते हैं। 2 plus 9 11, 11 plus 7 18, 18 plus 1 19, 19 plus 4 23 and 23 plus 4 27। अब 27 हमारा 3 से डिवाइड होता है, बिल्कुल होता है। कितने पे जाएगा, 9 पे। तो हम क्या कहेंगे यहाँ पे, ये 3 से भी है, तो ये नंबर हमारा ओवरऑल डिवाइड हो गया 6 से। क्लियर हुआ? आगे चलो, दोनों से चेक करना जरूरी है। ओके, देखो अब अब है पार्ट बी इसका कि 1 2 5 8, तो हमारा 2 से तो बिल्कुल सामने के सामने हो रहा है। कैसे, ये 8 देखा 2 के लिए, ये डिवाइड होता है तो ये 2 से तो हो गया। ओके, आगे देखो 1 2 5 8, अब दोनों सबको ऐड कर ले, 1 प्लस 2 3, 3 प्लस 5 8, 8 प्लस 8 16। अब 16 3 के टेबल पे तो कहीं नहीं आता, तो हम क्या कहेंगे कि ये नंबर 3 से नहीं हुआ तो भाई ये सिक्स से भी नहीं होगा, दोनों से होना ज़रूरी है। आगे चलते हैं। अब आया फोर थ्री थ्री फाइव, पहली डिजिट टू के लिए देखो, अब टू के लिए तो हमारे पास two four six eight zero होना चाहिए, तो फाइव है, क्या करें, नहीं कर सकते, तो टू से ही फेल हो गया। टू से फेल हो गया तो थ्री से देखने की ज़रूरत क्यों है, क्योंकि दोनों का होना ज़रूरी है। तो एक से फेल हो गया तो भाई तीन से हो या ना हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, काटो इसको जल्दी से। ओके आगे देखो six one two three three, again वही स्यापा, क्या क्या है ये ओड नंबर, और इवन टेबल में यानी टू के टेबल में सारे हमेशा क्या होंगे, हमारे पास हमेशा Even नंबर ही आएंगे, Even नंबर के टेबल में Even नंबर, तो ये तो ओड आ गया, तो टू से फेल, तो थ्री से भी फेल, सिक्स से भी फेल, सिंपल चीज़। ओके ना, देखो डिविजिबिलिटी कितनी काम आ रही है, नहीं तो सिक्स से डिवाइड करने बैठ जाते। हमें ये रूल जो टेस्ट है ये रूल अपने दिमाग में रखने पड़ेंगे, तभी देखो चुटकियों के अंदर आंसर निकल रहे हैं। पेपर के अंदर क्या करना है, यही तो टाइम बचाना हमें, नहीं तो क्या कहते हैं मम्मी पेपर में क्वेश्चन तो आते थे टाइम ही नहीं मिला। अब मैडम एक्स्ट्रा टाइम थोड़ा देगी, दो घंटे पेपर है, तीन घंटे का जितने का भी है टाइम तो उतने रहेगा। आपको अपनी कैलकुलेशन फास्ट करनी पड़ेगी, कैसे होगी ये रूल याद करके। आगे देखो पार्ट ई nine zero one three five two, सबसे पहली चीज़ किसके लिए चेक करना है, टू के लिए। टू में पास हो गया, पप्पू पास हो गया, तो टू में पास तो पप्पू पास। थ्री में देखते अब क्या करें, nine zero one three five two सबको जोड़ देते हैं, nine plus zero nine, then eight ten, ten plus three thirteen, thirteen plus five eighteen, eighteen plus two twenty, twenty. अब थ्री के टेबल में तो कहीं पे भी नहीं आता, एटीन तक आता है, तो क्या करें, पप्पू थर्ड में आके फेल हो गया, अब आगे तो बढ़ नहीं सकता, तो क्या करें, कहेंगे सीधा कि भाई ये तो फेल है। आगे देखो F five sorry four three eight seven five zero, फिर से टू के लिए चेक कर ले, टू के लिए तो बिल्कुल बिल्कुल अंधा भी बता देगा कि हाँ भैया ये नंबर तो हो जाता है, तो ये टू के लिए तो हो गया। थ्री के लिए नंबर ऐड कर लो सारे, डिजिट्स को ऐड करेंगे, four plus three seven, seven plus eight fifteen, fifteen plus seven twenty two, twenty two plus five twenty two plus five twenty seven, twenty seven divided by three आता है, नाइन पे आता है, nine into three twenty seven हो गया थ्री से, यानी पप्पू पास हो गया इस बार। सिक्स से होगा होगा कि टू से हुआ तो थ्री से हुआ तो सिक्स से भी होगा होगा। अब देखो one seven nine zero one eight four, यानी किसी का फ़ोन नंबर है शायद, तो जल्दी से देखो फर्स्ट डिजिट देखेंगे टू के लिए, टू से हो गया, टू के लिए फोर तो चाहिए चाहिए होता है ना यहाँ पे कि फोर हो सिक्स हो एट हो टू हो या जीरो हो गया। थ्री के लिए one plus seven eight, eight plus nine seventeen, seventeen plus one eighteen, eighteen plus eight twenty six, twenty six plus four thirty. Okay, thirty divided by three यही चेक करना है, टेन पे डिवाइड होता है, यानी थ्री से हो गया तो सिक्स से भी हो गया। क्लियर हो गया? चलो one two five eight three, अब क्या करें, फर्स्ट डिजिट टू के लिए, टू के टेबल में ये ऐसी हमारे पास मतलब ये चीज़ नहीं कर सकते, ओड नंबर नहीं आते, तो ये नहीं हुआ तो हम तीन के लिए भी चेक नहीं करेंगे, सीधा okay. Six three nine two one zero, six three nine two one zero क्या है हमारे पास, Even number, even number है तो भाई ये जीरो देखो हो गया ना पास, तो टू से पास। थ्री के लिए देखो six plus three nine, nine plus nine eighteen, eighteen plus two twenty and one twenty one. अब ट्वेंटी वन थ्री के टेबल में तो आता है, सिक्स से होगा नहीं होगा, बिल्कुल होगा जी। आगे देख लीजिए one seven eight five two, two के लिए देखोगे तो क्या आएगा यहाँ पे, ये हमारा क्या है टू, एक Even number, तो ये हो गया, तो टू से तो हो गया। थ्री के लिए seven plus one eight, eight eight sixteen, sixteen plus five twenty one, twenty one plus two twenty three, three से नहीं होगा तो थ्री से फेल, तो ये फेल। ओके, तो रूल याद थे तो कितनी जल्दी कर लिया, नहीं तो बैठ के क्या करते रहते। मेरे ख्याल से तो अभी तक आप सिर्फ ना अगर सोल्व करने बैठते तो सिर्फ इसी पे अटक जाते nine zero one three five two पे, तब तक तो देखो सारे के सारे बच्चे आगे निकल के टाइम बचा के। तो ये फ़ायदा होता है डिविजिबिलिटी टेस्ट का, याद कर लो कौन सा रूल कहाँ लगेगा कैसे लगेगा, तो मिनट में क्या मिनट भी नहीं सेकंड में आंसर निकल जाता है, हाँ ये है ये नहीं है, सीधी सी बात हो गया जी। क्वेश्चन नंबर आएगा फोर, बट टेस्ट याद होंगे तभी आएगा आपके काम, याद रखना इस चीज़ को। ओके, तो मिलते हैं अगले ही वीडियो में। वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कर देना, और सिंचन तुम भी सीख लेना इस बार, ठीक है। Thank you.